हेलो हेलो जी hello, welcome to Sporting Standpoint, welcome to another post match review, welcome to Manchester City versus Copenhagen के मैच का Post-match review में 3-1 से हम लोग फिर से जीत चुके हैं। ये हमारा आठवां लगातार ucl विन है 3-1 के स्कोर से, ठीक है। And it was a fine game, ज़्यादा कोई कंप्लेन है नहीं, कोई कंप्लेन है ही नहीं एक्चुअली, बट वो सब चीज़ें हम आगे डिस्कस करेंगे। बट डिस्कस करने से पहले अगर तुम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक कर दो वीडियो को, कमेंट सेक्शन में बताओ तुम्हारे क्या पॉइंट ऑफ व्यूज है मैच को लेके, तुमको कौन सा प्लेयर अच्छा लगा, कौन सा प्लेयर बुरा, बुरा लगा। खैर लेट्स गेट स्टार्टेड। आरती, तुम्हारी एक्सपेक्टेशंस क्या थी मैच से पहले?
मेरी एक्सपेक्टेशन काफ़ी वो थी कि एक तो सबसे पहली चीज़ कि हम लोग ज़्यादा इंटेंसिटी पे ना खेलें क्योंकि हमारा आगे चल के लिवरपूल के साथ भी मैच होगा। प्लेयर्स को रेस्ट वगैरह मिले, जैसे मैं चाहती थी केडीबी, बर्नार्डो सिल्वा, और मैं तो ये भी चाहती थी कि रॉड्री को भी ना खिलाया जाए आज के मैच में, स्टोन्स वगैरह को भी ना खिलाया जाए, बट आई थिंक रॉड्री को खिलाना ही पड़ता है क्योंकि हमारे पास फिर कोई ऑप्शन नहीं रहता वो पिवटल रोल पे खेलने के लिए।
हम्म। हाँ। डबल पिवट, हाँ।
बट ठीक है, बाकी प्लेयर्स को रेस्ट दिया, I am happy with that. दूसरी एक्सपेक्टेशन मेरी ये थी कि इंजरीज वगैरह ना हो, बट उसको लेके मैं थोड़ी सी नाखुश हूँ क्योंकि नूनेस को इंजरी हो गई है। बाकी ठीक है, हम लोग ने ज़्यादा प्लेयर्स से खुद को थ्रो नहीं किया।
हाथ पे हुई है। हम्म।
हाँ, हाथ पे हुई, आई होप वो ठीक हो जाए, आर्सेनल के मैच से पहले पहले ठीक हो जाए।
हाथ पे हुई। हम्म, हम्म।
बाकी तो ज़्यादा कुछ नहीं। सैम, तुम्हारी क्या एक्सपेक्टेशन थी इस मैच को लेके?
वो, अ, इंटेंसिटी वाला एक्सपेक्टेशन मेरा था वो कि इंटेंसिटी ज़्यादा ना रखने की ज़रूरत पड़े, रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन है एक गोल का, दो एक्स्ट्रा गोल का क्वेश्चन है, ठीक है।
हाँ, एकदम।
3-1 का स्कोर था फर्स्ट लेग में, तो वो क्वेश्चन था, तो मेरे को ये नहीं चाहिए था कि हम लोग इंटेंसिटी के साथ खेले। मैं चाहता था प्लेयर्स को रेस्ट मिले, आई वांटेड कि केडीबी को रेस्ट मिल जाए, ठीक है, स्टोन्स को रेस्ट मिल जाए, केडीबी और बर्नार्डो में से दोनों में से कोई एक खेले, ये मेरी हमेशा से वो रहती है, मतलब सोच रहती है कि दोनों में से एक खेल ले। फोडेन को रेस्ट इंपॉर्टेंट था, ठीक है, वो मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं थी, पर हमारे काफ़ी भाई लोगों की वो एक्सपेक्टेशन थी। मेरे को ये था कि Alvarez स्टार्ट करे और अपना Haaland दोनों मिलके स्टार्ट करे, क्योंकि यही मैचेस होते हैं जहाँ पर आप टैक्टिकल चेंजेस कर सकते हो, आप दूसरे फॉर्मेशंस खिला के देख सकते हो, जो हमने किया है, हम आगे बात करेंगे उस बारे में। मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि हम लोग अकेडमी किड्स को खिलाएँ, ठीक है, अपने बेबी बॉलर्स को लेके आए। वी वांटेड कि रिको लुइस और ऑस्कर बॉब स्टार्ट करे, उन दोनों ने किया है, ठीक है। राइट को लेके था, जेकब राइट को लेके मेरा ये थिंकिंग था कि जेकब राइट को हाफ टाइम पे मैं बार-बार बोले जा रहा था कि जेकब राइट बैठा हुआ है, जेकब राइट बेंच पे है, आई थिंक उसको स्टार्ट मिलना चाहिए, क्योंकि क्या बोलूँ मैं, वो वापस आया एकेडमी में, कहीं और गया था लोन पे, वो वापस आया एकेडमी में, तो ही शुड स्टार्ट एंड हमको धीरे-धीरे उसको टीम में यूज करना पड़ेगा। वो था। हैमिल्टन को लेके तुम लोगों का था कि हैमिल्टन स्टार्ट मतलब हाफ टाइम पे आ जाए, तो वो सब कुछ हुआ एक्चुअली, हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से सब कुछ हुआ।
हाँ, यस।
हमने प्री मैच कोई प्रेडिक्शन नहीं की थी लाइनअप को लेके, क्योंकि वी न्यू कि चेंजेस होंगे एंड ऑल होंगे। आई एम हैप्पी कि वॉकर को भी रेस्ट मिल गया, आई एम हैप्पी आके को भी रेस्ट मिल गया, ठीक है। गार्डियोल वापस आ गया, इस चीज को लेके आरती तुमने बोला था कि गार्डियोल शायद से खेल ले।
I was confident कि गार्डियल को लेके आएंगे। हाँ, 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 क्योंकि वो ये ना कि काफी सारे मैचेस नहीं खेला था।
हाँ, गार्डियोल इंजरी इंजर्ड नहीं था।
हाँ, मतलब उसको थोड़ा सा वही पर्सनल लेवल पे उसको आई थिंक ट्रेनिंग नहीं दी जा रही, जो हम लोग सोच रहे थे कि
हम्म। वो इंजर्ड नहीं था, हमको पता था। हाँ, हमको पता था कि वो बस उसका एक क्रैश कोर्स चल रहा है कुछ टैक्टिकल चीजों को लेके, वो था उसका, उसको कोई इंजरी नहीं है, हमको पता था। तो आरती तुम्हारा ये था कि गार्डियोल स्टार्ट करे, उसने कर लिया। खैर पॉजिटिव्स क्या लगे तुमको मैच में, ये बताओ।
इस मैच में सबसे पहला पॉजिटिव कि हम लोगों ने, वैसे तो हम लोगों ने ये सोचा था कि ठीक है, जब हम लोगों ने लाइव स्ट्रीम स्टार्ट की थी कि ठीक है अगर ज़्यादा गोल स्कोर भी नहीं भी करेगी, 1-0 से भी अगर हम ये मैच जीते हैं तो ठीक है, बट यही मेरे लिए पॉजिटिव कि ठीक है हम लोग ने 3 गोल स्कोर कर लिए हैं, Alvarez का गोल आया, उस चीज़ को लेके मैं काफ़ी खुश थी।
हाँ।
तो यही सब मेरे लिए पॉजिटिव है। बाकी जो प्लेयर्स को चांस मिला, जो भी हमारे, अ, बेबी बॉलर्स हैं उन सबको चांस मिला, उसके लिए आई वाज हैप्पी। तो यही मेरे लिए पॉजिटिव थे इस मैच के लिए। तुम्हारे कोई इसके एडिशनल तुम पॉजिटिव ऐड करना चाहोगे?
हाँ, मैं, मैंने थोड़ी देर पहले जैसे बोला ना कि हमारे लिए ना ये सब मैचेस इंपॉर्टेंट रहते हैं जहाँ पर गोल क्वेश्चन होता है, जहाँ सेकंड लेग है, ज़्यादा हम लोगों को आ, मतलब वो इंटेंसिटी नहीं दिखाना है, आगे लिवरपूल है तो इंटेंसिटी नहीं दिखाया, वो एक एक्सपेक्टेशन था और वो चीज़ हुआ, तो वो एक पॉजिटिव है। इसके अलावा आ, हम लोगों ने वो किया है, टैक्टिकल चेंजेस किए हैं इस मैच में, हमारा फॉर्मेशन अलग था आज, ठीक है, उस चीज़ को लेके मैं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था। आई एम रियली हैप्पी कि हम लोगों ने वो फॉर्मेशन में चेंजेस किए। हम लोगों ने ट्राई किया कि Haaland और Alvarez को एक ही लाइन, लाइन में रखे। देयर इज वन टाइम जहां पर आरती तुम ये बोल रही थी, क्योंकि I was watching Real Madrid का गेम 2, तो तुम मेरे को ये बोल रही थी कि सैम Haaland बहुत ज्यादा मूव कर रहा है और Alvarez आगे स्टिक हो रखा है और Alvarez के पीछे फ्री रोल है और Alvarez के पीछे उसको सपोर्ट देने के लिए बैक में ए, अपना क्या बोलते हैं ऑस्कर बॉब है, ठीक है, ताकि Alvarez को ज्यादा प्रेशर ना फील हो कि उसको ही सोनली आगे सेट कर दिया।
हाँ, हाँ, हाँ। फ्री रोल काफी लग रहा था उसका।
वो एक पॉजिटिव था। वी नो न्यू इट की स्टार्टिंग से कि हम लोग ना वाइड नहीं जाएंगे, हम लोग इन्वर्ट जाएंगे, टीम देख के हम लोग वो समझ चुके थे, ठीक है। उसमें भी हम लोगों ने जो फॉर्मेशन चेंज किया, अगर तुम लोग पूछोगे कि गाइस कौन सा फॉर्मेशन था, हम लोग ना मैच में ज्यादातर टाइम 4-4-2 खेल रहे थे। अब ट्रांजिशन में अटैक अलग हो जा रहा होगा तो वो अलग बात है, बट हमारा मेन फॉर्मेशन 4-4-2 था। आपको फुटमॉप में भी वो फॉर्मेशन देखने को नहीं मिलेगा। फुटमॉप के अकॉर्डिंग हम लोग 3-2-4-1 के फॉर्मेशन में थे, बट ऐसा नहीं है, हम लोग फोर, फोर फोर टू के फॉर्मेशन में थे। Alvarez फ्री फ्लो में मूव कर रहा था, कई बार Haaland भी फ्री, फ्री फ्लो में मूव कर रहा था।
हाँ।
4-4-2 के हिसाब से होता क्या है ना, विंगर नहीं भी होते हैं ना आपके राइट मिड लेफ्ट मिड आपके लिए काम कर देते हैं और इन्वर्ट आएंगे, इससे इससे हम लोगों ने गेस कर लिया था कि हम लोग इन्वर्ट आने वाले हैं। वो चीज़ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थी। ऐसे मैचेस में आपको ट्राई एंड टेस्ट करते रहना पड़ेगा, कॉम्बिनेशन परमेंटेशन क्या मैच हो रहे नहीं हो रहे, वो सब चीज़ देखना पड़ेगा। वो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव था, पॉजिटिव था मेरे लिए। आरती, आरती कोई स्पेसिफिक प्लेयर जो जिसने तुमको इम्प्रेस किया या फिर ही वो he was your man of the match, या उसकी इंटेंसिटी में उसके गेम प्ले में तुमको कुछ डिफरेंस दिखा होगा?
आ, मेरे लिए सैम दो प्लेयर होंगे। एक तो मुझे ऑस्कर बॉब बहुत अच्छा लगा है, लिटरली मुझे लगता है जिस तरीके से वो अपने दोनों फुट का इस्तेमाल करता है ना कि लाइक बॉल को जिस तरीके से कैरी करता है, प्रोग्रेस करता है, I think that is literally amazing.
हम्म।
बहुत अच्छे से तरीके से करता है, लाइक उसके पास ना एक वो इंटेलिजेंस है कि बॉल को कब मुझे पता है कि मेरा प्लेयर उस स्पेस पर ड्रॉप करेगा, लाइक वो चीज़ मुझे लगती है ऑस्कर बॉब को लेके। ऑस्कर बॉब पहला प्लेयर वो होगा, दूसरा प्लेयर मेरे लिए होगा नूनेज, या Nunez was also good, but वही चीज़ है कि इंजरी हो गई।
हम्म।
ये दोनों प्लेयर है मेरे लिए जो मेरे को इस, इस मैच में तो बेस्ट लगे। तुम्हारे हिसाब से तुम्हारे लिए कौन सा वो प्लेयर था?
हम्म। मेरे लिए आई थिंक, uh, क्या मेरे लिए, uh, Akanji था आज। Akanji ने मिस्टेक किया था वो गोल में, आई एग्री, बट हम उसको ज़्यादा उसका हवा नहीं बनाएंगे, ज़्यादा फर्ज नहीं क्रिएट करेंगे, ठीक है।
हम्म। क्रिटिसाइज करेंगे कि वो राइट बैक पे खेल रहा था एंड it is fine यार, उसको आदत भी नहीं है राइट बैक पे उतना खेलने के लिए।
हाँ, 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 हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। वो, वो एक है चीज, वो हमको याद रखना पड़ेगा कि, अ, उसने डिफेंसिवली बहुत अच्छा काम किया है आज। हाँ, नहीं चा-, दिख रहा था कि हम लोग, अ, रूबेन डियास को <laughs> उतना ज़्यादा वो नहीं करना चाहते, इन्वॉल्व नहीं करना चाहते, या फिर रूबेन डियास खुद से अपनी इंटेंसिटी को बचा रहे लिवरपूल गेम के लिए, ठीक है। तो वहां पर Akanji ने बहुत अच्छा काम किया। Akanji एक तो राइट बैक पोजीशन पे भी था, ठीक, राइट बैक पोजीशन से कभी-कभार जब क्या बोलूं मैं सेंटर बैक पोजीशन पे भी आ रहा था, वो वहां पर भी खेल रहा था, क्योंकि रिको-, रिकोलिस आगे चले जा रहा था। जब रिकोलिस आगे चले जा रहा था तो Akanji के ऊपर पूरा जिम्मेवारी आ जा रहा था कि वो राइट बैक, अ, वाला पोजीशन भी संभाले एंड बैक में भी, सेंटर बैक पे भी आए।
हाँ, हाँ, करेक्ट, करेक्ट।
और Akanji, Akanji के साथ मोमेंटम कोवाचिच का भी अच्छा था, ठीक है, कोवाचिच का भी अच्छा था। बट I would say अगर किसी को ऐसे specifically highlight, man of the match की बात नहीं कर रहे हम लोग गाइस, किसने अच्छा, किसका गेम अच्छा लगा, उस हिसाब से Akanji, Akanji was the guy जो मेरे को डिफेंसिव सेटअप में मेरे को उसने इंप्रेस किया, यस ही वाज गुड। बाकी तुम बता चुकी हो क्या बोलते हैं ऑस्कर बॉब के बारे में, नूनेस के बारे में। आई थिंक Alvarez को मिस किया आरती तुमने, तुमने Alvarez को लेके भी हम लोग स्ट्रीम के टाइम पे बता रहे थे कि तुम्हारे, तुम Alvarez के इंटेंसिटी के हाँ प्लीज प्लीज।
हाँ, Alvarez का मैं वही चीज़ है, मैं उसको हाँ, हाँ, Alvarez was also very good यार।
हम्म,
Alvarez ने जो गोल स्कोर किया, I was very happy for Alvarez जिस तरीके से रिसेंट मैचेस में Alvarez को लेके चल रहा है।
हाँ। हम्म।
एंड, अ, मैं लिटरली जब Alvarez ने वो गोल स्कोर किया था, मैं बोल रही थी कि Alvarez के अंदर एक वो बहुत फ्यूरियस वो गोल स्कोर करने के लिए ही वाज लाइक वाह करके ऐसा लग रहा था कि वो बहुत खुश है उस गोल से। I am very happy for Alvarez.
hmm. hmm.
Finally एक, एक उसको भी आई थिंक पॉजिटिव फील होगा आगे के मैचेस में, खुद को उस तरीके से प्रिपेयर करेगा ऑल इन ऑल।
हाँ।
बाकी तुम सही कह रहे हो, हम Alvarez को हमने छोड़ दिया है। अ, सैम आगे बढ़ते हुए मैं ये पूछना चाहती हूँ कि तुम लोग, तुमने आज एक चीज नोटिस की होगी।
हम्म। हाँ, Haaland हाँ।
हाँ, sorry sorry, please please continue यार सैम।
हम्म, प्लीज प्लीज। नहीं, Haaland को लेके मेरे को ये था कि Haaland को लेके हम ज्यादा, हाँ, Haaland को लेके हम ज्यादा वो नहीं कर रहे हैं, मतलब क्या चीज़ है ना, उसका ना अभी थोड़ा सा, आ, इशू चल रहा है, फैमिली की तरफ से भी इशू चल रहा है, इंजरी से वापस आने का भी इशू चल रहा है, दोबारा टीम में सेटअप होने का इशू चल रहा है, ठीक है।
अ, नहीं तुम Haaland को लेकर कुछ बोल रहे थे।
Alvarez और Haaland को अगर खिलाना है तो ये प्रेशर अकेला Alvarez के ऊपर नहीं है, Haaland के ऊपर भी थोड़ा प्रेशर बन जाता है कि वो किस तरीके, तरीके से सेटअप में खुद को इन्वॉल्व करता है, ठीक है। तो Haaland को लेके we won't say anything and Haaland was good यार, मतलब कोई बुरा तो नहीं था वो बिल्कुल भी, he was totally fine, he was good, ठीक है। इट्स जस्ट दैट लोग बोलेंगे कि आपने Haaland के बारे में क्यों नहीं बात किया, इसलिए नहीं किया क्योंकि ही वाज फाइन। हम लोग <laughs> हम लोग इसलिए Haaland के बारे में बात नहीं करें। बाकी इंडिविजुअल प्लेयर पे भी जब रेटिंग करेंगे तब आप देखना हमने क्या रेटिंग दिया है। आरती यस प्लीज कंटिन्यू।
अ, मैं ये कह रही थी कि सैम तुमने आज एक और चीज़ नोटिस की होगी कि हम लोग आज यूजुअल जो अपनी फॉर्मेशन खिलाते हैं जो है 3-2-4-1 जो हम यूजुअली सारे मैचेस में हम खेलते आ रहे हैं अभी तक, तुमने आज फॉर्मेशन में भी चेंज देखा होगा कि हम लोगों ने, हाँ इस सीजन स्पेशली आज तुमने देखा होगा कि आज के मैच में जिस तरीके से हम लोग अपने बेबी बॉलर्स को खिला रहे थे, हम लोग 4-4-2 के साथ खेल रहे थे, उसको लेके तुम बताना चाहोगे कि किस तरीके से हमने टैक्टिकली क्या प्ले किया है?
हाँ, हाँ। इस सीजन, इस सीजन स्पेशली। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
तुम अगर थोड़ा एक्सप्लेन करोगे कि तुम्हारे हिसाब से किस तरीके से हमने टैक्टिकली उस चीज़ को एग्जीक्यूट किया 4-4-2 को?
टा- हाँ। आई थिंक एक चीज है जो चीज टैक्टिकली अगर तुम बात करोगे ना, टैक्टिकली से पहले ना कि मेंटालिटी वाइज चीज है। अगर गाइस तुम लोगों ने मैच तो देखा ही होगा, अगर नहीं देखा हो तो तुम लोग अगर देखने भी वाले हो हाईलाइट, क्योंकि नाइट मैच था एंड you was chill की जीत जाएगी सिटी, आप एक्सटेंडेड हाईलाइट देखना अगर हो सके तो तुम उस चीज में एक चीज गौर करोगे कि जो सीनियर प्लेयर्स है ना, सीनियर प्लेयर लाइक एज वाले सीनियर प्लेयर नहीं, जो प्लेयर ऑलरेडी सिटी के लिए खेल रखे, ठीक है, एक दो साल हो गया उनको खेलते हुए, जो रूबेन डियास ले लो, ठीक है, ऐसे प्ले-, ऐसे प्लेयर्स को लो, दे वर लाइक बहुत ज्यादा डिफेंस में ये लोग काम कर रहे थे। रिको लुइस को काम कर रहा था, इवन Akanji तक रिको लुइस को काम कर रहा था, ठीक है। कोवाचिच अपने एक्सपीरियंस के साथ सिटी के साथ नहीं खेले, कोवाचिच के पास एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा है। कोवाचिच अपने एक्सपीरियंस के चलते ऑस्कर बॉब को पुश कर रहे थे कि वो फाइनल थर्ड में जाए। जब वो 4-4-2 में 4-4-2 से 4-3-3 के बिल्डअप में जाने के लिए कोवाचिच पुश कर रहे थे ऑस्कर बॉब को कि नहीं तू जा, आई विल मेक श्योर कि यहाँ पर जो पूरा अपना क्या बोल जोन है मैं कंट्रोल कर लूंगा, you go. तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बात आ, वाली बात आती है। रिस्पॉन्सिबिलिटी के बात करोगे तो हमारे क्या बोलूं मैं, गॉडरी, तुमने देखा होगा गॉडरी एडवांस नहीं हुआ था आरती, वो बिल्कुल एडवांस नहीं हुआ था, वो फाइनल थर्ड में जाके उसने कोई बैंगर्स वो उसने नहीं किए थे।
आज नहीं हुआ, आज नहीं हुआ, हाँ, करेक्ट है।
दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी, दैट मेंटालिटी कि हम लोगों को हमारा फॉर्मेशन चेंज हुआ है, हम लोगों ने टैक्टिकली कुछ और करने का ट्राई कर रहे हैं, हम लोग बॉक्स मिडफील्ड के बदले हम लोग ट्रायंगल सेटअप कर रहे हैं, ठीक है, डबल पिवट है बट एक प्रेशर है ऑस्कर बॉब में भी, रिको लुइस में भी, तो we will try to involve them in the game. Even Nunez को लेके भी, नुनेस को भी इन्वॉल्व करवाने का ट्राई किया जा रहा था क्योंकि नुनेस भी आ, क्या बोलते हैं, राइट मिड पे था, विंग नहीं बोलेंगे गाइस, 4-4-2 है ना, विंग बोल सकते हो आप क्योंकि हम लोग इन्वर्ट आ रहे थे, हम इसको मिड ले लेंगे, ठीक है, तो वो वहां था, तो उस सेटअप में उसको भी हेल्प आउट करवा रहे थे लोग जिनके पास एक्सपीरियंस है, जिन प्लेयर्स के पास। अगर तुम देखोगी तो आ, क्या बोलते हैं, देयर वर मेनी टाइम्स जहां पर गार्डियोल जब पीछे जा रहा था वो सेंटर बैक पोजीशन में आ जा रहा था, ठीक है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखी, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखी, कनेक्शन दिखा प्लेयर्स के अंदर, वो मेरे को बहुत सही लगा। आ, मतलब अब बोलोगे कि Copenhagen की तो अगेंस्ट मैच था, बट Copenhagen भी तो लो ब्लॉक में उतना ज्यादा नहीं जा रही थी जितना ज्यादा लो ब्लॉक में चेल्सी या यूनाइटेड जा रही थी हमारे अगेंस्ट, या ब्रेंटफोर्ड गई थी हमारे अगेंस्ट।
हाँ। I think Sam Copenhagen बाद बाद में लो ब्लॉक पे गई है।
Copenhagen वाज आल्सो ट्राइंग यार, हाँ वो भी लो ब्लॉक, कैसा लो ब्लॉक था?
बिल्कुल स्टार्टिंग में दे वर प्लेइंग फुल, मतलब वो हम पे चढ़ के खेलना चाह रहे थे, हमको प्रेस करना चाह रहे थे, हमको पीछे सप्रेस करना चाह रहे थे, बट बाद बाद में आई थिंक सेकंड हाफ में जब तुम देखोगे, सेकंड हाफ के आई थिंक स्टार्टिंग के 15-20 मिनट्स Copenhagen ने वो लो ब्लॉक करने का ट्राई किया, बट उतना ज्यादा लो ब्लॉक लो ब्लॉक पे नहीं खेली है पूरा का पूरा मैच, लाइक चढ़ के खेली है, गोल स्कोर करने का देखा है उन लोगों ने।
हाँ, चढ़ी हुई। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। आरती, करेक्ट, करेक्ट, आरती, हम्म, देयर इज सम रीजन कि उन लोगों का एक्सजी हमसे ज्यादा है। अगर तुम उनका एक्सजी देखोगी तो उनका एक्सजी 1.27 है, उनके टोटल शॉट 11 है, हमारे 12 है, नो ज्यादा difference.
हाँ, बिल्कुल, 1.27।
Total shot on target हमारे कितने 3, उनके हैं 2, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो दे वर नॉट, मतलब ऐसा नहीं कि वो हम वो उनकी मेंटालिटी में सेटबैक करके था, दे न्यू रिजल्ट क्या हो सकता है, despite of that they were give, they were trying to give their best, simple सी बात है। और अगर चीजें तुम देखो कि उनके एक्यूरेट पासेस देखो 88% है, 389 नो कम होते हैं, इवन पोजीशन भी कम है, बट 88% पासेस एक्यूरेसी रखना इज नॉट बैड Copenhagen की तरफ से भी। और आप अगर हमारे एक्यूरेट पासेस देखोगे 93% 761, ठीक है, देयर इज, uh, क्या बोलते हैं, अब तुम लोगों को <laughs> लगेगा कि हम लोग हम्बल हो रहे हैं या फिर Copenhagen को वो कर रहे हैं, मतलब खुद को थोड़ा, uh, वो ऐसा दिखाने का ट्राई कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। They were not totally bad. Copenhagen के लिए भी थोड़ा I think they deserve the clap कि उन लोगों ने सेटबैक नहीं किया, क्योंकि देखो रिजल्ट काफी लोगों को पता था, आप लोग विन परसेंटेज भी गेम से पहले तो कि यू न्यू इट, उसके बावजूद Copenhagen डर के नहीं खेली। I am really happy for that. Even उधर मैच में भी आरबी लाइप्जिग ने भी अच्छा खेला है, एंड, uh, क्या बोलते हैं, मैड्रिड एंड आरबी लाइप्जिग के मैच की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर भी आरबी लाइप्जिग ने अच्छा खेला है। उन लोगों ने चांसेस बरी नहीं किए, ओपेंडा ने उतना अच्छे तरीके से फाइनल थर्ड में अपना एग्जीक्यूशन नहीं दिखाया। I was also getting frustrate कि भाई तुम लोग क्यों पैर पे मार रहे हो, वो लोग बॉल पे मारने के बदले मैड्रिड के प्लेयर्स के पैर पे मार रहे थे, ठीक है। तो वो मैच में इंटरेस्टिंग हुआ, आई होप जिसने देखा होगा दे नो कि that match was also interesting. क्या बोलते हैं, मैड्रिड को भी क्वालिफाई कर गई एंड मतलब अच्छी बात है मैड्रिड का कोई प्लेयर इंजर्ड नहीं हुआ जिस तरीके से खेल रही थी आरबी लाइप्जिग। खैर अपने प्लेयर्स पे वापस आते हैं। तो गाइस देखो आगे बढ़े तो ये हमारे प्लेयर्स को लेके हमारे जो रेटिंग है वो, ठीक है। एडरसन को हम लोगों ने दिया है 7, गार्डियोल को हम लोगों ने दिया है 7.2 एज तुमको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा फुटमैप ने जो दिया है। रूबेन डियास को भी हम लोगों ने सेम ही दिया है 6.9, Akanji को हम लोगों ने दिया है 8.2, ठीक है। कोवाचिच को हम लोगों ने दिया है 7.8, रॉड्री को हम लोगों ने दिया है 8 जैसा सामने है, Alvarez को हम लोगों ने दिया है 9, ऑस्कर बॉब को हम लोगों ने दिया है 7.3, नूनेस को हम लोगों ने दिया है 7, रिको लुइस को भी हम लोगों ने दिया है 7, Haaland को हम लोगों ने सेम 8 दिया है, ठीक है। डू लेट अस नो तुम लोगों के प्लेयर्स को लेके तुम लोगों के प्लेयर रेटिंग क्या थे, हमारे ये रेटिंग थे, ठीक है। आरती एनीथिंग एल्स जो तुमको कन्वे करना हो या फिर तुम्हारा मैच को लेके कुछ हो?
इस मैच को लेके सैम, बस मुझे एक चीज तुमसे पूछनी है कि तुम्हारे लिए इस मैच का कोई की मोमेंट जो तुमको लगा होगा कि मतलब तुम्हें देख के मजा आ गया, ऐसा कोई की मोमेंट है तुम्हारा इस मैच को लेके?
हम्म। हाँ मेरे को वो आ, क्या बोलते हैं Haaland वाला गोल मस्त लगा था। एंड वो एक्चुअली तुम अगर देखोगे तो तीनों ही गोल हमारे अच्छे वाले गोल थे। आ, मतलब कि पहली बात तो Akanji वाला गोल वो सरप्राइज था मेरे लिए, तो मैं रेडी नहीं हुआ था कि गोल आ जाएगा।
अनएक्सपेक्टेड गोल।
हाँ मैं रेडी नहीं हुआ था कि गोल आ जाएगा, तभी मैं हंस रहा था जब गोल हो गया था।
Same same.
Haaland का वाला गोल वाज गुड, Alvarez का जो शॉट था वो गोलकीपर से आ, मतलब मिस हुआ पर गया, बट वहां पर भी जो चीज मैं Alvarez से चाहता हूँ वो Alvarez ने किया। मैं चाहता हूँ Alvarez शॉट ले, Alvarez शॉट लिया, Alvarez वॉली ले, बैंगर स्ट्राइक करे, Alvarez ने किया है, क्योंकि Alvarez के बहुत सारे शॉट शॉट ऑन टारगेट जाते हैं, हम लोगों को ये चीज नहीं भूलना चाहिए।
तो वो सब चीज़ें, ये था मेरे लिए की मोमेंट मोस्टली। तो
तुम्हारी फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस क्या हैं?
फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस बहुत सिंपल है आरती। आ, आज के मैच को लेके अगर हम देखें तो हम लोगों ने रेस्ट करवाए लिवरपूल मैच के लिए प्लेयर्स को। लिवरपूल मैच में हम लोग अपना मेन की लाइनअप उतारे, वो एक्सपेक्टेशंस है, ठीक, एक्सपेक्टेशन है मेरी, ठीक है। लिवरपूल मैच को लेके प्रेडिक्शन एंड ऑल हम लोग बाद में ही बात करेंगे, बट ये एक्सपेक्टेशन है। एंड टैक्टिकल चेंजेस आए थे तो मैं फोर फोर टू मैं सोच रहा हूँ कि हम लोग शायद नेक्स्ट ईयर से खेलें, क्योंकि जिस तरीके के प्लेयर्स आए हैं हमारे पास, सेवियो ले लो या फिर क्या बोलते हैं डोकू ले लो, ठीक है, हम लोग वैसा शायद खेले, अप्रोच वैसा शायद रखे, तो उस चीज़ को लेके एक मेरी फ्यूचर एक्सपेक्टेशन है। और एक्सपेक्टेशन ये है कि हम लोग जितने चांसेस मार रहे हैं वो ऑन टारगेट हो, एक्सजी अगर ज़्यादा हो, जो कि ज़्यादा नहीं था, बट स्टिल ऑन टारगेट तीन थे, ऑन टारगेट वाले चीज़ों को हम लोग बरी हो रहे हैं वो हमारे, ऐसा नहीं कि अंधों की तरह मारे जा रहे, वो एक्सपेक्टेशन होंगी। एक्सजी तीन का अगर रखते हैं फ्यूचर में तो तीन गोल की एक्सपेक्टेशंस भी रहेंगी मेरी। डिफेंस लाइन को लेके मेरी एक्सपेक्टेशन आज के मैच को लेके तो एज सच मेरी कोई चेंज हुई नहीं है। I want कि स्टोन्स आए अच्छे से इन्वॉल्व हो, स्टोन्स बाद में आए थे वो इन्वॉल्व भी हुए, वो एक्सपेक्टेशन है। Oscar Bobb and Rico Lewis flourish करे आगे, ये एक्सपेक्टेशन है। बस यही है आरती, यही एक्सपेक्टेशन है। खैर guys, thank you so much for watching. अभी भी अगर हो तो लाइक कर दो, कमेंट करके बता दो तुम्हारे क्या प्लेयर्स रेटिंग थी, तुम्हारे क्या एक्सपेक्टेशन है नेक्स्ट मैच को लेके, ठीक है। गेम वाज गुड, हमने नेगेटिव के बारे में कुछ बात नहीं किया क्योंकि कुछ नेगेटिव के बारे में बात करने का था ही नहीं, उतना ज़्यादा कुछ फर्स्ट क्रिएट करने वाली वाला मैच नहीं था ये, ठीक है। Be confident, don't be over confident. मिलते हैं अगले पोस्ट मैच या प्री मैच रिव्यू पे। लिवरपूल वाले आ, क्या बोलते हैं प्रीव्यू के लाइव स्ट्रीम पे जरूर आना। See you, tata, bye bye, City till I die.
Bye guys.